मारे हैं। jaipur, jodhpur, bheelwada, karoli, सीकर, Tonk, नागौर में सीबीआई का छापा पड़ा है। सीबीआई की रेड डाली गई है। हाईकोर्ट के आदेश पर सीबीआई माइनिंग घोटाले की जांच कर रही है। सीबीआई ने अप्रैल दो हज़ार चौबीस में मुकदमा दर्ज किया था। राजस्थान के बड़े माइनिंग कारोबारी इस घोटाले में कहा जा रहा है कि शामिल हैं। माइनिंग विभाग के कई अधिकारी भी इस घोटाले में लिप्त बताए जा रहे हैं। सीबीआई की टीम सभी ठिकानों से दस्तावेजों की जांच कर रही है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, पूरे प्रदेश में दस जगहों पर सीबीआई की रेड डाली गई है। सीबीआई ने छापामार कार्रवाई की है। माइनिंग कारोबारियों के दस ठिकानों पर छापा मारा है। खनन से जुड़े हुए कारोबारियों के दस ठिकानों पर छापा मारा गया है। jaipur, jodhpur, bheelwada, karoli, सीकर, Tonk और नागौर में यह सीबीआई का छापा पड़ा है। आपको बता दें कि सीबीआई की तरफ से यह कार्रवाई हाई कोर्ट के आदेश के बाद की जा रही है। बाकायदा सीबीआई इस माइनिंग घोटाले की जांच कर रहा है और इसी संबंध में यह छापेमार कार्रवाई की गई है। दस्तावेजों को जांचा जा रहा है। पता चला है कि कुछ जगहों से कैश बरामद हुआ है। इसके साथ ही साथ हमारे सहयोगी की तरफ से जानकारी भी निकलकर सामने आई है कि हथियार भी एक छापामार कार्रवाई में मिला है। हालांकि अभी पूरी डिटेल नहीं आई है क्योंकि अभी सीबीआई की ये जांच चल रही है, सीबीआई का छापा अभी जारी है। इस वजह से पूरे मामले की गोपनीयता बरतते हुए सीबीआई ने ज्यादा खुलकर कुछ नहीं कहा है। लेकिन हमारे संवाददाता Tonk से यह जानकारी दे रहे थे कि देवली में ये सीबीआई की टीम पहुंची है छापा मारने के लिए। दो हज़ार चौबीस में सीबीआई की तरफ से यह मुकदमा अदालत के हाईकोर्ट के आदेश के बाद दायर किया गया था। और इस वक्त की एक और बड़ी खबर आपको बताते हैं। नीट धांधली से जुड़ी यह बड़ी खबर है। लीक पेपर लीक कांड से जुड़ा आरोपी शिंटू कुमार गिरफ्तार किया गया। ई ओ यू ने देवघर से शिंटू को गिरफ्तार किया है। आरोपी शिंटू ने पूछताछ में अपना गुनाह कबूला है। रवि अत्री गैंग से पेपर मिलने की बात कबूली है। दूसरे फरार आरोपी चिंटू के लिए छापेमारी जारी की जा रही है। तो ई ओ यू, बिहार की ई ओ यू जो लगातार इस पूरे मामले में गिरफ्तारियां कर रही है और जो जानकारी निकलकर सामने आई है उसके मुताबिक शिंटू जो पकड़ा गया है देवघर से, झारखंड के देवघर से पकड़ा गया शिंटू वो शख्स है जिसने रवि अत्री गैंग जो मेरठ जेल में बंद है, उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा से आता है, उससे ये प्रश्न पत्र का जुगाड़ लिया, यानी कहें कि उसने बंदोबस्त किया है प्रश्न पत्र को, और ये शिंटू सॉल्वर गैंग से जुड़ा हुआ है। प्रश्न पत्र हासिल करने के बाद इसको सॉल्व करवाता है और फिर ये सॉल्व कराने के बाद प्रश्न पत्र कहा जा रहा है कि इसी ने सिकंदर नाम के शख्स को यहां बिहार में इस प्रश्न पत्र को दिया था और फिर इसी तरह से सर्कुलेट होता चला गया। रांची, झारखंड की रांची, राजधानी रांची के एक बड़े मेडिकल कॉलेज में भी आ, ये प्रश्न पत्र ये प्रश्न पत्र को सॉल्व करके सप्लाई किया गया था, वहां पर बेचा गया था। तो इस लिहाज से ये एक बड़ी अहम कार्रवाई कही जा सकती है, बड़ी गिरफ्तारी कही जा सकती है। शिंटू नाम के इस आरोपी के गिरफ्तार होने के बाद इसके सहयोगी चिंटू को भी पकड़ने के लिए लगातार छापामार कार्रवाई की जा रही है। अब ये शिंटू से जो पूछताछ हुई है उसमें उसने गुनाह भी कबूला है और गुनाह कबूलते हुए उसने रवि अत्री गैंग से पेपर यानी प्रश्न पत्र मिलने की बात स्वीकार की है।
नीट पेपर लीक के मामले में बिहार पुलिस की ई ओ यू यूनिट यानी कि इकोनॉमिकल ऑफेंस यूनिट आज शिक्षा मंत्रालय में नीट को लेकर जो कार्रवाई की गई है उसकी एक विस्तृत रिपोर्ट दाखिल करने वाली है। शिक्षा मंत्रालय में आज ई ओ यू यूनिट, बिहार सरकार की जो पुलिस है वो शिक्षा मंत्रालय में अपनी एक डिटेल रिपोर्ट दाखिल करेगी। इस रिपोर्ट में उन तमाम आरोपियों के बयान शामिल हैं जिन्होंने नीट के पेपर को लीक किया और तमाम परीक्षार्थियों की मदद की। जो रिपोर्ट फिलहाल बिहार पुलिस के द्वारा तैयार की गई है उस रिपोर्ट में न केवल उन आरोपियों के बयान शामिल हैं बल्कि वो अंक पत्र और साथ ही साथ वो प्रश्न पत्र भी शामिल हैं जिनको समय रहते जलाया गया। लेकिन बिहार पुलिस की ई ओ यूनिट ने जो छापेमारी की उनको उस समय पर्याप्त सबूत मिले। बिहार पुलिस के द्वारा जो डिटेल रिपोर्ट शिक्षा मंत्रालय में आज दाखिल की जाने वाली है उसमें बिहार पुलिस के बड़े अधिकारी शिक्षा मंत्रालय को ये बताएंगे कि किस तरह नीट के पेपर को लीक किया गया और तमाम परीक्षार्थियों को मदद पहुंचाया गया। सबसे महत्वपूर्ण बात इस मामले में यह भी है कि नीट परीक्षा के लीक के मामले में Supreme Court में भी कई याचिकाएं दाखिल की गई हैं जिस पर Supreme Court आठ जुलाई को सुनवाई करेगा। लेकिन बिहार पुलिस के द्वारा की गई ये कार्रवाई नीट पेपर लीक के मामले में एक बड़ा सबूत साबित हो सकती है। और जिस तरह देश भर के तमाम छात्र नीट की परीक्षा को रद्द करने की मांग कर रहे हैं, ऐसे में देखना बेहद अहम होगा कि बिहार पुलिस के द्वारा दाखिल की जाने वाली इस रिपोर्ट पर आने वाले दिनों में शिक्षा मंत्रालय और खुद शिक्षा मंत्री क्या कुछ अहम बड़े फैसले लेते हैं। कैमरामैन संजीव वर्मा के साथ सुशील पांडे, न्यूज़ अठारह, दिल्ली।
और नीट पेपर लीक की का जांच लगातार जारी है। इसमें सबसे अहम और बड़ा सबूत पटना के खेमनीचक स्थित एक मकान में मिला था। यहां से पटना पुलिस ने जला हुआ प्रश्न पत्र बरामद किया था। इस जले हुए क्वेश्चन पेपर का booklet number six one three six four double eight के रूप में मिला है। सूत्रों की माने तो ई ओ यू को जानकारी मिली है कि बुकलेट नंबर झारखंड के हजारीबाग के किसी परीक्षा केंद्र का है। न्यूज़ अठारह की टीम आज इस बिल्डिंग तक पहुंची जहां पर प्ले स्कूल चल रहा था। यह बिल्डिंग प्रभात रंजन की बताई जाती है जिसे किराए पर दिया गया था।
तो ग्राफिक्स के जरिए हमने आपको एक इस पूरे मामले की कड़ी दर कड़ी बताने की कोशिश की है। नीट पेपर लीक के किरदार कौन कौन? सिकंदर प्रसाद यादवेंदु मास्टरमाइंड माना जा रहा है। आ, ये देखिए, प्रीतम कुमार तेजस्वी यादव के P S guest house book करने का फोन किया और दूसरी तरफ प्रदीप कुमार सिंह जो बिहार पथ निर्माण विभाग के कर्मचारी हैं, गेस्ट हाउस की उन्होंने बुकिंग दी। दूसरी तरफ निकलकर एक चीज आई है सामने कि अनुराग यादव, ये सिकंदर प्रसाद यादवेंदु के फूफा हैं और अनुराग यादव भतीजे हैं। ये आरोपी छात्र है कोटा में, जी हां, कोचिंग सिटी कोटा में पढ़ाई करता था ये, और कमरा नंबर चार सौ चार में पेपर इसने सॉल्व किया, इसने अपने कबूलनामे में कही है बात। दूसरी तरफ सिकंदर कुमार यादवेंदु के परिवार को देखते हैं, बेटी एम बी बी एस है, मतलब डॉक्टर है, पढ़ाई कर चुकी है एम बी बी एस की, दामाद पी जी के स्टूडेंट है, एम बी बी एस करने के बाद पी जी की पढ़ाई कर रहे हैं, और भतीजा अनुराग यादव नीट अभ्यर्थी, उसको फोन करके पटना से कहा कोटा में कि आइए पटना में स्वागत है आपका, क्योंकि प्रश्न पत्र हमने हासिल कर लिया है, प्रश्न पत्र लीक हमने कर लिया है। तो समझिए सिकंदर कुमार यादवेंदु कितना बड़ा इस पूरे मामले की कड़ी में निकलता हुआ सामने आया। क्या इतना टैलेंटेड इसका परिवार है कि बेटी एम बी बी एस हो जाती है, दामाद भी पी जी स्टूडेंट अब यहां पर इस वक्त है। ये जांच का विषय हो सकता है, किसी के टैलेंट पर सवाल नहीं खड़ा किया जा सकता, लेकिन जिस तरह से सिकंदर यादवेंदु की भूमिका सामने आई और उसने अपने भतीजे को प्रश्न पत्र देने की बात कही है। कुछ और किरदार इस पूरे घोटाले के देखने की कोशिश करते हैं, इस पूरे प्रकरण की देखने की कोशिश करते हैं। संजीव मुखिया, यह भी एक आरोपी है, शिक्षक बहाली तीन में पेपर लीक का ये आरोपी है। बेटा शिव कुमार, ये भी साहब P M C H Patna medical college hospital, Patna का एक नामी गिरामी, या कहें कि बिहार का एक बड़ा सरकारी कॉलेज और हॉस्पिटल, उसमें इसके बेटे शिव कुमार ने पढ़ाई की। साहब अभी जेल में चक्की पीस रहे हैं, डॉक्टर शिव कुमार उर्फ बिट्टू। और डॉक्टर शिव कुमार उर्फ बिट्टू संजीव मुखिया का बेटा है। शिव कुमार जेल में है, जेल में इसलिए है कि बी पी एस सी के पेपर लीक हुए थे, उस मामले में इसको गिरफ्तार किया गया था। अब और भी इस मामले को आगे जानने और समझने की कोशिश करें तो अभी जेल में बंद है और जेल में बैठे बैठे ही कई और जहां तरीके से ये इस खेल को अंजाम दे रहे हैं। दस दस बड़ी बातें क्या है, एजेंसी के पास ये सबूत है, अभ्यर्थियों के दस्तावेज मिले हैं, एजेंसी को जला हुआ प्रश्न पत्र मिला, यानी ई ओ यू को जो भी अभी हासिल हुआ है जला हुआ प्रश्न पत्र मिला है। न्यूज एटीन की टीम वहां पहुंची, ओ एम आर शीट मिली है और इसके अलावा ई ओ यू ने अभी तक जो जांच की है उसमें बुकलेट नंबर मिला है। बुकलेट नंबर का हमने बताया आपको, हजारीबाग में यह कहा जा रहा है कि एग्जाम दिया था अभ्यर्थी की तरफ से। और एजेंसी के पास सबूत यह भी है कि वो घर जहां प्रश्न पत्र रटवाए गए थे, यानी प्रश्न पत्र के उत्तर बैठाकर स्टूडेंट्स को जिन्होंने खरीदे थे वो रटवाए गए थे। पोस्ट डेटेड चेक, यानी जो प्रश्न पत्र उपलब्ध हुए उसके भुगतान के पोस्ट डेटेड चेक, माफिया से जो मोबाइल मिले हैं उसमें कई सारी डिटेल्स हैं और आरोपियों का कबूलनामा, यह भी एक बड़ी बात है। सबूत के तौर पर ई ओ यू ने यह पूरी रिपोर्ट एक तैयार की है, परीक्षा माफिया का पूरा इतिहास, पूरा कच्चा चिट्ठा भी यहां ई ओ यू ने अभी तक की अपनी जांच में हासिल किया है।
और नीट पेपर लीक मामले में हर रोज नए नए पर्दाफाश हो रहे हैं, नई नई जानकारियां सामने आ रही हैं, लेकिन आर्थिक अपराध इकाई ई ओ यू की जांच में यह पता चला है कि नीट का पेपर सबसे पहले सॉल्वर गैंग के किस किरदार के पास पहुंचा था और यह भी पता चल गया है कि पटना के अलग अलग ठिकानों से अभ्यर्थियों को लेकर प्ले स्कूल में कौन पहुंचा था। प्ले स्कूल वो जगह जहां पर सभी कैंडिडेट्स को बैठाया गया, प्रश्न पत्र उनको दिया गया, आंसर की भी उनको दी गई और बताया गया कि इस सवाल का यह जवाब सही है, इसको अच्छे से याद कर लो, इसको अच्छे से रट लो। इस रिपोर्ट में देखते हैं।
बिहार में नीट की कलंक कथा के कितने किरदार? कौन है बिहार में नीट पेपर लीक मामले का मास्टरमाइंड? बिहार पुलिस की रेडार पर कितने बड़े चेहरे? न्यूज़ एटीन इंडिया की इनसाइड स्टोरी में एक्सक्लूसिव पड़ताल में नीट पेपर लीक कांड के हर किरदार की भूमिका सामने आ गई है। नीट पेपर लीक मामले में जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे इस कांड में कई खुलासे हो रहे हैं। बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई के रेडार पर जितने किरदार आए और उनसे पूछताछ में जो खुलासे हुए वो हैरान करने वाले हैं, क्योंकि अभ्यर्थियों के कबूलनामे के मुताबिक उन्हें नीट परीक्षा से कुछ घंटे पहले ही प्रश्न पत्र और उसका उत्तर मिल गया था, जिसे उन्हें सिर्फ रटना था। यानी नीट पेपर लीक कांड के किरदारों ने फूल प्रूफ प्लानिंग के जरिए अपने काम को अंजाम दिया, लेकिन अब जब जांच हुई तो परत दर परत उनके कारनामों का पर्दाफाश हो गया। नीट की कलंक कथा के किरदार रवि अत्री मास्टरमाइंड। बिहार पुलिस सूत्रों से मिली अहम जानकारी के मुताबिक नीट पेपर लीक करने में रवि अत्री गैंग का हाथ है। यू पी के गौतम बुद्ध नगर के जेवर थाना इलाके के निमका गांव का रहने वाला रवि बचपन से पढ़ने में होशियार था। वो दो हज़ार सात में प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने राजस्थान के कोटा पहुंचा और वहीं पर रवि अत्री सॉल्वर गैंग के संपर्क में आ गया और सॉल्वर गैंग का सरगना बन गया। पुलिस सूत्रों के मुताबिक रवि अत्री कई प्रतियोगी परीक्षाओं के पेपर लीक करवा चुका है। रवि अत्री फिलहाल यू पी की मेरठ जेल में बंद है।
नीट की कलंक कथा के किरदार संजीव मुखिया, बिहार में पेपर लीक का गुनहगार। देश के कई राज्यों खासकर यूपी बिहार में जिन भर्तियों के पेपर लीक हुए हैं उसमें संजीव सिंह उर्फ मुखिया का नाम कॉमन रहा। पेपर लीक के कई मामलों में संजीव मुखिया वांटेड रहा है। बिहार आर्थिक अपराध इकाई संजीव मुखिया की सरगर्मी से तलाश कर रही है, क्योंकि सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक संजीव मुखिया ही बिहार में नीट क्वेश्चन पेपर लीक मामले का मुख्य किरदार है। नीट की कलंक कथा के किरदार चिंटू और सिंटू, सॉल्व पेपर बांटने का आरोप। पेपर लीक मामले में सबसे अहम सवाल यह है कि पेपर कहां से आया और किसको मिला। बिहार पुलिस के आर्थिक अपराध इकाई की जांच में जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक जांच एजेंसी को शक है कि नीट का पेपर सबसे पहले सॉल्वर गैंग के चिंटू के मोबाइल पर आया था। चिंटू और सिंटू सिकंदर यादवेंद्र के शागिर्द हैं और संजीव मुखिया के जरिए चिंटू को सॉल्व किया हुआ पेपर मिला और सूत्रों के मुताबिक चिंटू और सिंटू ने मिलकर नीट के सॉल्व पेपर को अभ्यर्थियों में बांटे थे। सिंटू ने पूछताछ में पर्दाफाश कर दिया और न्यूज़ एटीन इंडिया की खबर पर मुहर लगा दी कि नीट पेपर लीक का मास्टरमाइंड रवि अत्री गैंग है। सिंटू ने पूछताछ में बताया कि उन्हें रवि अत्री गैंग से ही सॉल्व पेपर मिले थे, जिसे उन्होंने अभ्यर्थियों में बांटा था। नीट की कलंक कथा के किरदार एन एच गेस्ट हाउस अभ्यर्थियों के लिए बुकिंग। न्यूज़ एटीन इंडिया पर सबसे पहले पटना के उस गेस्ट हाउस को भी दिखाया गया जिसका ताल्लुक नीट पेपर लीक कांड के आरोपियों से है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक नीट पेपर लीक कांड में नेशनल हाईवे के गेस्ट हाउस का भी अहम रोल रहा। सूत्रों के मुताबिक पटना में इंस्पेक्शन बंगला कहे जाने वाला एन एच के गेस्ट हाउस में अभ्यर्थियों और उनके रिश्तेदारों के ठहरने का इंतजाम किया गया था। इसी गेस्ट हाउस के सुपरवाइजर से लंबी पूछताछ हुई। इस दौरान तेजस्वी यादव के पी एस प्रीतम कुमार और सिकंदर के कनेक्शन की भी पूछताछ की गई। यानी अब आर्थिक अपराध इकाई इस जांच में जुट गई है कि गेस्ट हाउस का कमरा बुक कराने के लिए लेटर कैसे लिखवाया गया। इस मामले में गेस्ट हाउस के केयरटेकर अमित कुमार से भी पूछताछ की गई। नीट की कलंक कथा के किरदार अतुल वत्स और अंशुल सिंह। यही नहीं, बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई के निशाने पर अतुल वत्स और अंशुल सिंह भी हैं, जो रवि अत्री गैंग के गुर्गे हैं और सूत्रों के मुताबिक जिन पर पेपर लीक के लिए महाराष्ट्र, गुजरात और बिहार का जिम्मा था। सूत्रों के मुताबिक अतुल और अंशुल ने ही बिहार में संजीव मुखिया को जिम्मा दिया था।
नीट और नेट परीक्षाओं पर विवाद के बीच केंद्र सरकार ने पेपर लीक कानून लाया है, यानी अब छात्रों के भविष्य से खिलवाड़ करने वालों की शामत आने वाली है।
इम्तिहान से पहले पेपर लीक, परीक्षा के नाम पर छात्रों से छलावा अब आक्रोश में बदल चुका है। देश के कोने कोने में प्रदर्शन हो रहे हैं। अथक परिश्रम की अनदेखी पर गुस्सा भड़क चुका है और सवाल सिस्टम से पूछे जा रहे हैं, आखिर कब तक, आखिर कब तक बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ होता रहेगा? कब तक परीक्षा में धांधली होती रहेगी? एक तरफ छात्रों का गुस्सा है तो दूसरी तरफ सरकार को बच्चों के भविष्य की चिंता है। पेपर लीक जैसी घटनाओं पर पूरी तरह शिकंजा कसने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला ले लिया है। सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए पेपर लीक कानून का नोटिफिकेशन जारी किया है। केंद्र ने लागू किया कानून, परीक्षा में नकल रोकने पर सख्ती। पेपर लीक कानून का नोटिफिकेशन जारी। लोक परीक्षा कानून दो हज़ार चौबीस का नोटिफिकेशन। परीक्षा में अनुचित साधन के इस्तेमाल पर सख्ती, तीन से पांच साल तक की सजा का ऐलान, दस लाख तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक रोकने के लिए सरकार ने नया कानून लाया है, जिसमें पेपर लीक और सॉल्वर गैंग जैसी गतिविधियों में शामिल लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का प्रावधान किया जाएगा। सरकार ने ऐसा प्लान तैयार किया है जिससे पेपर लीक पर पूरी तरह लगाम लगे। इसके लिए सरकार ने जो बड़े फैसले लिए हैं उसके तहत दोषियों के लिए अधिकतम दस साल की सजा, एक करोड़ रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान, दूसरे कैंडिडेट के स्थान पर परीक्षा देने पर तीन से पांच साल की सजा, दस लाख का जुर्माना भी लगाया जाएगा। किसी संस्थान का नाम आने पर बड़ी कार्रवाई, गड़बड़ी में नाम आने पर संस्था की जब्त होगी संपत्ति। पेपर लीक के खिलाफ फुल प्रूफ प्लान तैयार हो चुका है और इसने कानून का शक्ल भी ले लिया है। यानी छात्रों के भविष्य से खिलवाड़ करने वालों की शामत आनी तय है, क्योंकि सरकार ने जो प्लान तैयार किया है, जिस रणनीति के साथ पेपर लीक की घटना को रोकने का खाका तैयार किया है, अब जल्द ही उसे अमली जामा पहनाने की बारी है, ताकि छात्रों के भविष्य से खिलवाड़ करने वाले गुनाहगार अब बच नहीं सकेंगे। Bureau report, news eighteen.
Jodhpur के सूरसागर इलाके में दो पक्षों के बीच तनाव इतना बढ़ गया कि पथराव के बाद दुकानों और वाहनों को आग के हवाले कर दिया। पुलिस को हालात पर काबू पाने के लिए आंसू गैस के गोले छोड़ने पड़े। यह पूरा मामला क्या है, इसे स्पेशल रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं।
पत्थरबाजी, आगजनी, आंसू गैस के गोले। ये तस्वीरें jodhpur के सूरसागर थाना क्षेत्र की हैं, जहां शुक्रवार की रात दो पक्षों के बीच जमकर बवाल हुआ। तनाव इतना बढ़ गया कि दोनों ओर से पथराव शुरू हो गया। अराजक तत्वों ने दुकानों और वाहनों में आग लगा दी। घरों पर भी जमकर पत्थर चलाए गए। पत्थरबाजी के दौरान कुछ पुलिस वाले भी घायल हो गए। हालात को बिगड़ता देख पुलिस ने मोर्चा संभाला और आंसू गैस छोड़कर उपद्रवियों को तितर बितर किया। इस दौरान कई लोगों को हिरासत में भी लिया गया। पूरे इलाके में भारी पुलिस बल तैनात किया गया है।
मैं गिड़गिड़ा रहा हूँ, मेरे बच्चे अंदर तड़प रहे, चौराहे पे पुलिस वाले खड़े हैं कि हमारा काम नहीं, हमारी ड्यूटी यहाँ है। अरे बच्चों रो रहे, दो लड़के चार बच्चे, कोई जेंट्स आदमी घर में नहीं। वो प्रशासन के मिली भगत से ये काम हुआ है।
मैं प्रशासन को आवाज़ दे रहा हूँ, मैंने सर मेरे गैरेज में आग लग रही है, आप यहाँ आइए। वो एक भी प्रशासन के लोग मेरे पास यहाँ आए नहीं और ना आग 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 बुझाई है।
आप मेरी फुटेज देखिए पुलिस वालों के सामने
और आप और मैं बार बार मैं उनको आवाज़ दे रहा हूँ सर, मैंने कहा इधर आइए इधर आइए, एक भी नहीं आया, सब उधर मोहल्ले की तरफ से सब भागे जा रहा है।
उनको पकड़ने।
पुलिस थाना सूरसागर में शाम के करीब छह सात बजे के आसपास जो है पथराव की सूचना मिली। उसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। व्यापारियों का मोहल्ला सुभाष चौक, कुछ कॉलोनी है जो सूरसागर थाना क्षेत्र में, वहां पर पुलिस पर भी पथराव किया गया और उस संबंध में अभी मौके पर संपूर्ण जाब्ता कमिश्नरेट का वहां पहुंचा और मुकदमे दर्ज किए गए हैं। और जिन लोगों ने पुलिस के ऊपर पथराव किया है या धार्मिक भावनाओं को भड़काने का प्रयास किया है, उनको दस्तयाब कर थाने लेकर आए।
बताया जा रहा है कि पिछले पंद्रह साल से ईदगाह की जमीन को लेकर दो पक्षों में विवाद चल रहा है। पुलिस ने दोनों जमीन को लेकर दोनों समुदायों के बीच समझौता भी कराया था कि दोनों पक्ष इस जमीन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन ईदगाह के दरवाजा खोलकर विवादित जमीन का इस्तेमाल करने पर दूसरा पक्ष नाराज हो गया।
पंद्रह साल बीस साल पहले इस ज़मीन पर हम मंदिर बनाना चाहते थे और हमारे किसी मोहल्ले किसी गरीबी पूनाराम जी की दोस्त की कोई शादी भी थी, तो हम यहाँ ने टेंट भी लगाया और वो मंदिर का निर्माण चबूतरा बनाने के लिए भी कार्रवाई कर रहे थे। उसी समय ये सतार और कुछ काफ़ी मोमडन वगैरह यहाँ आए थे और कभी काम बंद करो, ये ज़मीन हमारी है, हम नहीं बनाने देंगे, टेंट वगैरह सब नीचे नाक दिया हटाने। फिर वो आज मैं थाने में भी गए सही थे, ओम प्रकाश जी गौतम जी थे, वो भी मौके पे आए थे और काफ़ी पुराना विवाद चल रहा था इस ज़मीन पर। उसमें ये समझौता हुआ कि भाई नहीं तो इस ज़मीन को अभी विशाल देर में वाल्मीकि समाज काम में लेगी, नहीं माली समाज लेगी, नहीं मोमडन समाज लेगी और नहीं यहाँ कोई गेट खोला जाए।
ईदगाह जमीन विवाद के बीच आंखों का बास मोहल्ले के दो लड़कों का किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया और दोनों पक्ष फिर आमने सामने हो गए। बताया जा रहा है कि पुलिस ने दोनों पक्षों को समझाकर मामला दर्ज कर लिया था, लेकिन थोड़ी ही देर बाद हालात बेकाबू हो गए।
तो फिर मैंने मेरे देवर को फ़ोन करके पूछा भाई यहाँ पे क्या कंडीशन है, तो उन्होंने बोला बहुत ख़राब है, आप आराम से आना। फिर भी हम पीछे वाले रास्ते से आराम से आके फिर हमने आ, हमारी गाड़ी वाड़ी सब अंदर डाल दी। फिर हमने यहाँ का लॉक दिया, पीछे का लॉक दिया। थोड़ी देर के बाद हमने देखा तो यहाँ पे आग लगी। हमारे यहाँ पे एक सामने लेडी को पत्थर भी लगा है और कुछ बच्चे को भी लगा है, पीछे वाले पत्थर ने फेंका, तो इतने बड़े बड़े पत्थर थे।
रात को वहाँ हुल्लड़ होया, हम तो सो गए और फिर जाके देखे तो यहाँ पत्थरबाजी हो रही थी।
बवाल के दौरान फिलहाल किसी जनहानि की खबर नहीं है। पूरे इलाके में तनावपूर्ण शांति बनी हुई है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि जब पुलिस को विवाद का पहले से ही पता था तो लापरवाही से काम क्यों लिया गया? क्यों नारेबाजी और बवाल के लिए उकसाने वाले लोगों को ढील दी गई? क्यों भीड़ के उग्र होने का इंतजार किया गया, जिससे सूर्यनगरी की शांत फिजा में अशांति फैल गई? jodhpur से न्यूज़ अठारह के लिए चंद्रशेखर की रिपोर्ट।
सास और बहू के बीच अक्सर तकरार, नोकझोंक की खबर आपने सुनी होगी, लेकिन एक बहू खुद पुलिस वालों को अपने जुर्म की कहानी सुना रही है, कत्ल का हथियार दिखा रही है, कैसे उसने अपनी सास को मारा, वो सब कुछ बता रही है। आखिर ये रिश्ता खूनी क्यों बना, इस रिपोर्ट में देखते हैं।
दहला देगा बहू का वहशीपन, सास का शक बहू की हैवानियत, कमेंट पर बहू का इंतकाम, सास का ताना काम तमाम, जुर्म का कबूलनामा, ऐसे किया मैंने सास का कत्ल। इस घर में खूनी खेल एक बहू ने खेला, जो खुद पुलिस वालों को बता रही है कैसे उसने सास पर वार किया। वो हथियार भी दिखाती है कि कुल्हाड़ी से वार करके सास को हमेशा के लिए खामोश कर दिया।
स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। आगे देखते हैं महारो राजस्थान। बने रहिए news eighteen rajasthan के साथ।